अब आप Facts Cafe में आ ही गए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे क्योंकि यहां आपको मिलेंगे Amazing Facts जो आपका mood fresh कर देंगे जैसे कि हर इंसान चाहता है कि उसके पास सर्च पाने के लिए एक मकान हो छोटा ही सही पर एक ऐसा घर जिसे वो अपना कह सके कु और आज के हमारे इस वीडियो में हम उन्ही आलिशान घरों के बारे में आपको बताने वाले हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें बकिंगम पैलेस ये दुनिया का सबसे महंगा घर है कुल 775 कमरे है जिसमें 52 शाही बेडरूम है और 188 स्टाफ बेडरूम वाले इस घर की कीमत 2.9 बिलियन डॉलर है इतना ही नहीं 77,000 वर्ग स्कॉाइर मीटर एरिया में फैले इस शाही महल में 52 अफिस भी है अमेरिका के फ्लोरिडा के पाम बीच पर बने इस आलिशान घर को फ्रेंट्शिफ हाउस के नाम से भी जाना जाता है और इस बंगले को 2008 में डॉनल्ड ट्रम्प ने खरीदा था 60,000 स्कॉाइर फीट एरिया में फैला ये बंगला सुरक्षा के लिहास से बेहत मजबूत है क्योंकि इस घर की खिड़किया भी बुलेट प्रूफ की है इस आलिशान बंगले की कीमत 913 मिलियन डॉलर है फ्रांस का ये घर 50 एकड एरिया में फैला है इस महल नुमा बंगले में हैलिपैड से लेकर स्टेडियम तक शामिल है और इसकी कीमत 750 मिलियन डॉलर है क्या आपका भी कोई बड़ा सपना है जिसे आप पूरा करना चाहते है अगर ऐसा कोई सपना है तो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए प्योरी काडन ये नाम आपने शायद सुना हो कुछ महंगे पैंस में से एक नाम इसका भी आता है प्योरी काडन वही मशूर फैशन डिजाइनर है जिसने 1958 में बबल ड्रस को इज़ाद किया था जो आज भी फैशन में है ये वैक्ति सिर्फ इन ही कुछ उपलब्धियों के लिए नहीं जाना जाता बलकि ये वैक्ति यूरोप के सबसे महंगे घर का मालिक भी है मेडिटेरेनियन सागर के किनारे बना यूरोप का सबसे खुबसूरत घर इसी वैक्ति का है खूब सारे बुलबुलो जैसे आकार से मिलकर बने इस घर में एक गार्डन, एक स्विमिंग पूल, 500 सीड्स का ओपन एर ओडिटोरियम शामिल है इसका नाम ली पैलस बुलेस है पेरी ने इसे 1990 की शुरुवात में खरीदा था आज इसकी कीमत 456 मिलियन डॉलर है यानी करीब 3420 करोड रुपे 6,000 स्कॉयर फीट एरिया में फैले इस फ्लैट को दुनिया के सबसे महंगे फ्लैटों में गिना जाता है बुलिट प्रूफ विंडो वाले इस फ्लैट की कीमत 221 करोड है और इसे वन हाइडे पार्क पेंट हाउस के नाम से जाना जाता है इलिसन स्टेट घर की कीमत 200 मिलियन डॉलर है ये घर कैलिफॉर्निया में बना हुआ है और इस घर में टी हाउस, बाथ हाउस और एक ताला भी मौजूद है इस घर के मालिक औरिकल कंपणी के को फाउंडर लैरी एलिसन है और इनके इस घर को दुनिया के सबसे महंगे घरों में शामिल किया जाता है ये केन स्टिंक्टन पैलस, प्रिंस वीलियम और उनकी पतनी केट मिडिल्टन का है इस आलिशान महल की कीमत 222 मिलियन है ब्लॉसम स्टेट पाम बीच में स्थित है और इस घर की कीमत 115 मिलियन डॉलर है और ये घर भी महंगे घरों में शामिल है क्या आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया? अगर नहीं किया, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दे अमेरिका में बिल गेट्स का भी एक आलिशान घर है जो बेहत हाइटेक है घर में अंडर वाटर म्यूजिक सिस्टम से लेकर एक से एक बहतरीन चीजे है इस आलिशान घर की कीमत 120 मिलियन डॉलर है चार गार्डन, दस से जादा कमरे और एक बड़ी से लाइबरेरी वाले कलिफोर्निया के इस घर की कीमत 117.5 मिलियन डॉलर है ये अलिशान घर मशूर राइटर, जोर्नलिस्ट और प्रेजेंटर ओपरा विनफ्रे का है मुंबई में एंटीलिया नाम का एक घर है जिसके मालिक मुकेश अंबानी है एंटीलिया 27 मंजिलो और 9 हाई स्पीड अलिवेटर से लेस है इसमें एक बहु मंजिला गैराज है जो 168 कारों को समायोजित कर सकता है और इसमें 3 हैली पैट, एक भव्वे बॉल रूम, एक थेटर, एक स्पा, एक मंदिर और कई सीडी दार बगीचे भी है इस आलिशान घर की कीमत 1 बिलियन डॉलर है तमाम आधुनिक सुविधाय मौजूद ये घर 40,000 स्कॉयर फीट में बना है उमीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपके पास कोई सवाल या फिर आप किसी फैक्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमें कॉमेंट बॉक्स में अपने सवाल पूछ सकते हैं साथ ही अमारे साथ जुड़े रहने के लिए अमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दे और साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दे